गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए Bihar daroga mains का प्रैक्टिस सेट नंबर फोर, जो कि प्लेटफॉर्म वॉल्यूम टू का चलाया जा रहा है। इससे पहले practice set number one two three already uploaded है, अगर आप उसे नहीं देखें तो आप जाके चैनल से देख सकते हैं। साथ ही साथ एक और चीज़ मैं आप लोगों को बता दूं, अगर आपको इस वीडियोज के pdf चाहिए तो आप उसे टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप से जाके ले सकते हैं। टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। साथ ही साथ एक और चीज़ मैं आप लोगों को बताता हूं, सबसे पहले आप जाके टेलीग्राम से pdf डाउनलोड कीजिएगा या व्हाट्सएप से pdf डाउनलोड कीजिएगा, उसके बाद उसे खुद अटैम्प्ट कीजिएगा और फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपका कितना मार्क्स आया है, और फिर उसके बाद इस वीडियो का एक्सप्लेनेशन आप देख सकते हैं। साथ ही साथ एक और चीज मैं बताता हूं, कुछ लोगों का इशूज था करंट अफेयर का, तो करंट अफेयर्स के भी वीडियोज मैं वीकली फॉर्म में अपलोड कर दिया हूं, वहां से आप जाके करंट अफेयर्स देख सकते हैं। एक मंथ के चार वीडियोज आपको मिल जाएंगे करंट अफेयर्स के। वो चार वीडियो देखने के बाद मैं इतना एश्योरिटी आप लोगों को देता हूं कि आप किसी भी एग्जाम में खुद को कंफर्टेबल फील कीजिएगा करंट अफेयर्स के फील्ड में। अगर आप अभी तक हमारे चैनल से नहीं जुड़े हैं या चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि आपको सारे यूजफुल वीडियो कंटेंट के वीडियोज के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो आइए शुरू करते हैं क्वेश्चन से। जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो है 1678 में औरंगजेब ने किससे कहा था कि खुदा केवल मुसलमान, औरंगजेब से किसने कहा था कि खुदा केवल मुसलमानों का ही खुदा नहीं है बल्कि तमाम इंसानों का भी खुदा है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा महाराजा सवाई जयसिंह ने। महाराजा सवाई जयसिंह ने ही उसे कहा था कि खुदा केवल मुसलमानों का ही खुदा नहीं है बल्कि तमाम इंसानों का भी खुदा है। अगर हम दारा शिकोह की बात करते हैं तो दारा शिकोह से याद रखिएगा कि इसने बामन उपनिषदों का अनुवाद फारसी भाषा में किया था। अगर हम बात बीरबल की करते हैं तो बीरबल से आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि ये अकबर के दरबार के नौ रत्न में से एक रत्न था बीरबल। अगर हम बात महाराजा जयसिंह की करते हैं तो महाराजा जयसिंह से याद रखिएगा कि इनका एक कथन था कि मैं शिवा को बंदी बना लूंगा, मैं शिवा को बंदी बना लूंगा। ये भी क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि मैं शिवा को बंदी बना लूंगा किसने कहा था, तो इसका आंसर हो जाएगा महाराजा जयसिंह। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेकंड की। क्वेश्चन नंबर सेकंड कह रहा है कि किसने मीर जाफर के मरने पर एक हिंदू मंदिर से गंगा जल लाकर अपने हाथों से गंगा जल से अंतिम स्नान करवाया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी नंद कुमार। नंद कुमार से याद रखिएगा ये जो था वो बंगाल का एक ब्राह्मण था। क्या था? बंगाल का एक ब्राह्मण था। मीर जाफर ने, ये जो मीर जाफर था वो नंद कुमार को अपना दीवान भी बना रखा था। क्या बना रखा था? दीवान भी बना रखा था। अगर बात हम लोग सिराजुद्दौला की करते हैं तो सिराजुद्दौला के शासनकाल में ये जो नंद कुमार था वो हुगली का फौजदार था। ठीक है, क्या था? हुगली का फौजदार था। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थर्ड की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड कह रहा है कि मौर्य साम्राज्य में दीवानी न्यायालय के न्यायाधीश को क्या कहा जाता था? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी, यानी व्यवहारिक कहा जाता था। देखिए अगर हम बात करते हैं मौर्य काल की, तो मौर्य काल में न्यायालय को दो पार्टों में डिवाइड किया गया था। पहला जो था वो था दीवानी न्यायालय और दूसरा जो था वो था फौजदारी न्यायालय।
ठीक है, अगर बात दीवानी न्यायालय की करते हैं तो दीवानी न्यायालय को बोला जाता था धर्मस्थनीज और फौजदारी को बोला जाता था कंटक शोधन। ठीक है, मौर्य साम्राज्य की बात करते हैं तो मौर्य साम्राज्य से आप लोग भली भांति परिचित होंगे कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना किसने की थी? चंद्रगुप्त मौर्य ने किया था। अगर हम बात अर्थशास्त्र की करते हैं तो अर्थशास्त्र में मौर्य साम्राज्य के शीर्ष अधिकारियों का उल्लेख जो था वो तीर्थ के रूप में किया गया था। और कभी-कभी ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है कि तीर्थों की संख्या कितनी थी, तो तीर्थों की संख्या थी अट्ठारह। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number four. Question number four कह रहा है कि इनमें से कौन चंद्रगुप्त द्वितीय के नवरत्न में शामिल नहीं थे, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, कलहन। कलहन की अगर हम बात करते हैं तो ये कश्मीर के लोहार राजवंश, ठीक है, कश्मीर के लोहार राजवंश का जो शासक था हर्ष, उसका आश्रित कवि था कलहन। ठीक है, कलहन की एक पुस्तक है, रचना है, जिसका नाम है राजतरंगिणी। ठीक है, राजतरंगिणी में का, और इसी राजतरंगिणी से कश्मीर के प्राचीन इतिहास के बारे में मुझे जानकारी मिलती है। अगर हम बात नौ रत्न की करते हैं तो चंद्रगुप्त द्वितीय के साथ साथ याद रखिएगा कि अकबर के भी दरबार में नौ रत्न हुआ करते थे। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number fifth. Question number fifth कह रहा है कि मिलान करें, एक साइड नाटक दिया हुआ है, एक साइड नाटकाकार दिया हुआ है। तो देखिए नाटक अगर हम देवी चंद्रगुप्तम की बात करते हैं तो इसके नाटकाकार विशाख दत्त ही थे, मृच्छकटिकम की बात करते हैं तो शूद्रक ही थे, और स्वप्न स्वप्नदत्तम की बात करते हैं तो वासी थे। मतलब सामने सामने ये लिखा हुआ है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी ए का वन, बी का टू और सी का थ्री। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ। क्वेश्चन नंबर सिक्स कह रहा है कि इब्न बतूता किसके शासनकाल में भारत आया था, तो ये एमबीटी यानी मोहम्मद बिन तुगलक के शासनकाल में आया था, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर इब्न बतूता की बात करते हैं तो इब्न बतूता से याद रखिएगा कि ये मोरक्को का यात्री था, मोरक्को का निवासी था। ठीक है, अगर हम बात इब्न बतूता की करते हैं तो इब्न बतूता का जो यात्रा वृत्तांत है वो रेहाला के नाम से प्रसिद्ध है। ठीक है, किस नाम से प्रसिद्ध है? रेहाला के नाम से प्रसिद्ध है। अगर हम बात इब्न बतूता की और करते हैं तो इब्न बतूता इतना विद्वान था, माना जाता है कि इब्न बतूता की विद्वान इतना था कि उसके मतलब गुण से प्रभावित होकर मोहम्मद बिन जो तुगलक था वो उसको दिल्ली का काजी यानी दिल्ली का न्यायाधीश नियुक्त कर दिया था। क्लियर है? साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा, ये जो मोहम्मद बिन तुगलक था वो इब्न बतूता को अपना राजदूत बनाकर कहां भेजा था? चीन भेज दिया था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। क्वेश्चन नंबर सेवन कह रहा है कि रसिक प्रिया नाम से टीका किसने लिखी थी, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी राणा कुंभा ने लिखा था। क्लियर है? कुंभा ने ही जयदेव द्वारा रचित गीत गोविंद पर रसिक प्रिया के नाम से टीका लिखा था। राणा कुंभा की अगर बात करते हैं तो राणा कुंभा जो था वो मेवाड़ का शासक था। कहाँ का शासक था? मेवाड़ का शासक था। क्लियर है? अगर हम बात राणा कुंभा की और करते हैं तो राणा कुंभा का जो शासनकाल था वो सांस्कृतिक दृष्टिकोण से मेवाड़ इतिहास का स्वर्ण युग माना गया है।
क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि है हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि बंगाल के प्रथम चार पार्षद में शामिल नहीं थे, कौन शामिल नहीं थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Warren Hastings शामिल नहीं था। देखिए आप लोगों को एक चीज पता होगा कि सत्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में एक रेगुलेटिंग एक्ट पास किया गया, ठीक है, और इसी एक्ट के तहत वारेन हेस्टिंग को बंगाल का प्रथम गवर्नर जनरल बनाया गया, ये तो क्लियर है, ठीक है। और इसी रेगुलेटिंग एक्ट के तहत चार संसदीय कार्यकारी परिषद का गठन किया गया, जिसके सदस्य किसको माना गया? फ्रांसीसी, मानसन, क्लेबरिंग और बारबेल थे। मतलब ये जो वारेन हेस्टिंग था वो नहीं था, फ्रांसीसी था, बारबेल था, क्लेबरिंग था। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Warren Hastings. Clear है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि मद्रास की संधि किन के बीच हुई थी? तो मद्रास की संधि हुई क्यों थी ये पहले समझ लीजिए। मद्रास की संधि से हुआ क्या था? मद्रास की संधि हुआ था 1769 में, और इसी के तहत जो हमारा प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध था उसकी समाप्ति हुई थी, ठीक है। तो ये हुआ था किसके किसके बीच? हैदर अली और अंग्रेज के बीच। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। देखिए कुछ संधियां आप याद रखिएगा कि प्रथम आंग्ल मैसूर युद्ध की समाप्ति हुई थी मद्रास की संधि से, जो हुआ था तो 1769 में। द्वितीय आंग्ल मैसूर युद्ध जो था वो खत्म हुआ था मैंगलोर की संधि से, ठीक है, और ये हुआ कब था? सत्रह सौ चौरासी में। तृतीय मैंगल तृतीय आंग्ल मैसूर युद्ध की अगर बात करते हैं तो ये खत्म हुआ था श्रीरंगपट्टनम की संधि से, और ये हुआ था सत्रह सौ बानवे ईस्वी में। क्लियर है? याद रखिएगा कि द्वितीय आंग्ल मैसूर में हैदर अली मर गया था और चौथा जो लास्ट आंग्ल मैसूर युद्ध था चतुर्थ, उसमें टीपू सुल्तान मारा गया था। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number ten. Question number ten कह रहा है कि तिलक के होम रूल लीग के प्रथम सचिव कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, NC Kelkar. अगर हम एनसी केलकर की पूरा नाम की बात करें तो उनका जो पूरा नाम था वो था नरसिंह नरसिंह चिंतामणि केलकर, चिंतामणि केलकर। क्लियर है? ये उनका पूरा नाम था। देखिए अगर हम बात करते हैं होम रूल लीग की, तो तिलक होम रूल लीग से दो इंसान का नाम आपके दिमाग में आता होगा। पहला एक बाल गंगा, एक तिलक जी, और दूसरा एनी बेसेंट। तिलक जी जो होम रूल लीग की स्थापना किए थे वो किए थे 28 अप्रैल 1916 को, ठीक है। दोनों ने अपना प्रभाव क्षेत्र अलग अलग कर लिया था। तिलक के द्वारा जो होम रूल लीग स्थापना किया गया था उसका अगर हम प्रथम अध्यक्ष की बात करें तो प्रथम अध्यक्ष थे जोसेफ बैप्टिस्टा, ठीक है। ये जो जोसेफ बैप्टिस्टा थे ये प्रथम अध्यक्ष थे और एनसी केलकर जो थे वो प्रथम सचिव थे। लेकिन अगर हम एनी बेसेंट की बात करते हैं तो एनी बेसेंट के द्वारा जो होम रूल लीग की स्थापना हुई थी वो उसमें प्रथम अध्यक्ष वो स्वयं थी, मतलब एनी बेसेंट ही थी, और जो प्रथम सचिव था वो था जॉर्ज अरुंडेल। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, क्वेश्चन नंबर 11। गुरु नानक देव की पत्नी का क्या नाम था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सुलक्षणी नाम था उनकी पत्नी का। अगर हम गुरु नानक की बात करते हैं तो गुरु नानक सिखों के पहले गुरु थे, ठीक है। टोटल 10 गुरु हुए थे, जिसमें गुरु नानक जो थे वो पहले सिख गुरु थे और इन्हीं के जो अनुयायी थे वो सिख कहलाए थे। क्लियर है। अगर हम बात करते हैं कि गुरु नानक की, तो गुरु नानक से एक चीज याद रखिएगा कि इन्होंने गुरु का लंगर स्टार्ट करवाया था। क्या करवाया था? गुरु का लंगर स्टार्ट करवाया था। अब देखिए यहाँ पे दो चीज है, कंफ्यूज नहीं होइएगा। अगर क्वेश्चन आता है कि गुरु का लंगर स्टार्ट किसने करवाया था, तब आंसर तो हो जाएगा गुरु नानक देव। लेकिन अगर पूछा जाएगा कि गुरु के लंगर को अस्थाई किसने बनाया था, अस्थाई किसने कर दिया था, तो ये सिखों के दूसरे गुरु जिनका नाम गुरु अंगद था उसने करवाया था। तो अस्थाई करवाए थे गुरु अंगद और स्टार्ट करवाए थे गुरु नानक देव। क्लियर है। गुरु नानक देव से और चीज याद रखिएगा कि इनका जन्म 1469 में हुआ था। कब हुआ था? 1469 में। क्लियर है। साथ ही साथ एक और चीज याद रखिएगा, इनकी जो मृत्यु है वो 1539 में हुआ था और कहां? करतारपुर में। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 12। क्वेश्चन नंबर 12 कह रहा है कि इंडियन रिपब्लिक आर्मी की स्थापना किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी सूर्य सेन ने किया था। क्लियर है। सूर्य सेन से याद रखिएगा कि सूर्य सेन को लोग प्यार से मास्टर दा भी कहते थे। क्या कहते थे? मास्टर दा। क्यों? क्योंकि ये जो सूर्य सेन थे वो नेशनल हाई स्कूल में एक सीनियर ग्रेजुएट शिक्षक थे, इसीलिए इनको लोग प्यार से मास्टर दा भी कहते थे। इससे एक चीज और याद रखिएगा कि यही सूर्य सेन यानी मास्टर दे ने ही चटगांव विद्रोह में, ठीक है, कब? चटगांव विद्रोह का सफल नेतृत्व भी इन्होंने ही किया था, सूर्य सेन ने ही। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 13। क्वेश्चन नंबर 13 कह रहा है कि पूना समझौता के तहत विधानमंडल में दलितों के लिए सुरक्षित सीटों की संख्या 71 से बढ़ाकर कितनी कर दी गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा 148, यानी ऑप्शन नंबर बी। देखिए सितंबर 1932 की अगर हम बात करते हैं तो सितंबर 1932 में ही डॉक्टर भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के बीच एक समझौता हुआ था। उसी समझौता को हम लोग पूना समझौता के नाम से जानते हैं। और इसी समझौता में दलितों की सीट जो थी वो 71 से बढ़ाकर 148 कर दी गई थी। मद्रास में 30, बंगाल में 30, मध्य प्रांत और जो संयुक्त प्रांत था उसमें 20-20, उड़ीसा में 18, बंबई और सिंध में 15, पंजाब में 8 और असम में 7, इतना स्थान दलितों के लिए सुरक्षित कर दिया गया था। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 14। क्वेश्चन नंबर 14 कह रहा है कि इटालियन दूतावास से सुभाष चंद्र बोस किस नाम से रूस होकर जर्मनी पहुंचे? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए, यानी ओलार्दो मारसुता। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 15। क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि हिमालय पर्वत श्रृंखला किस प्रकार की पर्वत श्रेणी में आता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा बलित पर्वत, यानी ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। देखिए अब बात करते हैं आखिर बलित पर्वत है क्या। देखिए जो टेक्टोनिक चट्टानों होते हैं वो एक दूसरे से टकराने या सिकुड़ने के बाद पृथ्वी के सतह में उभार के कारण निर्मित संरचना जो बनती है उसी को हम लोग बलित पर्वत कहते हैं। ठीक है, और जो ये हिमालय पर्वत श्रृंखला है वो एक बलित पर्वत श्रृंखला का ही एक एग्जाम्पल है। साथ ही साथ याद रखिएगा जो यूराल पर्वत है, रॉकी पर्वत है, एंडीज पर्वत है, ये सब किसका है? ये बलित पर्वत का ही उदाहरण है। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 16। अस्पेंटाइन किस मौलिक सेल का रूपांतरित सेल है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, गैब्रो मौलिक सेल का ये एक रूपांतरित सेल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीनलैंड आज भी निरंतर किस ओर खिसक रहा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी पश्चिम की ओर खिसक रहा है। देखिए अब बात आती है कि आखिर ये पश्चिम की ओर खिसक क्यों रहा है? तो ग्रीनलैंड का जो पश्चिम की ओर विस्थापन है या घिसकना है वो किसके कारण है? ज्वारीय बल के कारण हो रहा है। ठीक है, किसके कारण? ज्वारीय बल के कारण हो रहा है। देखिए एक अल्फ्रेड वेगनर का आप लोग नाम सुने होंगे, तो अल्फ्रेड वेगनर जो एक सिद्धांत दिए थे उस सिद्धांत के अनुसार उन्होंने ये कहा था कि महाद्वीपों ने मुख्य रूप से दो दिशाओं अर्थात पश्चिम की ओर तथा भूमध्य रेखा की ओर विस्थापित होना आरंभ कर दिया है। ठीक है, अगर हम बात ग्रीनलैंड की करते हैं तो ग्रीनलैंड जो है वो विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है। साथ ही साथ एक चीज और याद रखिएगा कि अभी फिलहाल ग्रीनलैंड द्वीप पर डेनमार्क का कब्जा है। किसका कब्जा है? डेनमार्क का कब्जा है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है यूराल पर्वत किस देश में है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा रसिया, यानी ऑप्शन नंबर ए, यूराल जो है वो रसिया में है। ठीक है, यूराल पर्वत अभी मैं जस्ट आप लोगों को बताया कि यूराल पर्वत भी पर्वत जो है वो बलित पर्वत का एक उदाहरण है। ठीक है, एक चीज और याद रखिएगा कि ये जो यूराल पर्वत है वो एशिया और यूरोप के बीच सीमा बनाता है। ठीक है, एशिया और यूरोप के बीच सीमा बनाता है ये यूराल पर्वत। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 19, इसमें सबसे बड़ा झील कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, कैस्पियन सागर। कैस्पियन सागर जो है वो सबसे बड़ा झील है, और कैस्पियन सागर जो है वो क्या है? खरे पानी की झील है। ठीक है, खरे पानी की झील है। अगर हम बात करते हैं सुपीरियर झील की, तो सुपीरियर झील से याद रखिएगा कि ये विश्व की ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है। ठीक है, ताजे पानी की सबसे बड़ी झील है, और ये स्थित कहाँ है? संयुक्त राज्य अमेरिका और कनाडा की सीमा पर स्थित है। अगर हम बात बैकाल झील की कर लेते हैं, बैकाल झील की बात अगर करते हैं तो बैकाल झील जो है वो विश्व की सर्वाधिक गहरी झील है। ठीक है, अगर हम बात मिशिगन झील की करते हैं तो मिशिगन जो झील है वो अमेरिका में स्थित है।
क्लियर है? चलिए अब बात कर लेते हैं अगले क्वेश्चन जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, किस मंडल में ओजोन परत पाई जाती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, समताप मंडल में ओजोन परत पाई जाती है। देखिए वायुमंडल की अगर बात करते हैं तो वायुमंडल को पांच परतों में विभक्त किया गया है, विभाजित किया गया है। पहला है क्षोभ मंडल, दूसरा है समताप मंडल, तीसरा है मध्य मंडल, चौथा है आयन मंडल और पांचवा है बाह्य मंडल। ठीक है, तो इसका जो ओजोन जो होता है वो समताप मंडल में पाया जाता है। ठीक है, अगर हम बात क्षोभ मंडल की करते हैं तो क्षोभ मंडल से याद रखिएगा कि जितनी भी मौसम संबंधी घटनाएं होती हैं वो सब क्षोभ मंडल में होती है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, शीतोष्ण कटिबंध की उपस्थिति कहां तक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े छियासठ डिग्री तक। क्लियर है? अगर हम बात करते हैं जीरो डिग्री से तेईस, साढ़े तेईस डिग्री तक, तो ये हो जो एरिया होता है वो कहलाता है उष्ण कटिबंध, उष्ण कटिबंध। और जो छियासठ डिग्री से जो नब्बे डिग्री का एरिया होता है ये कहलाएगा शीतक कटिबंध। क्लियर है? मतलब ये जो साढ़े छियासठ डिग्री से नब्बे डिग्री होगा इसमें सूर्य की किरणें नहीं के बराबर पहुंचती है, इसीलिए यह ठंडा होता है और इसको शीत कटिबंध कहा जाता है। जीरो से तेईस डिग्री जो होता है वो उष्ण कटिबंध होता है, मतलब इसमें सूर्य की जो किरणें होती हैं वो सालों भर सीधी पड़ती है और इसलिए यह बहुत ज़्यादा गर्म होता है। ठीक है, और साढ़े तेईस डिग्री से साढ़े छियालीस डिग्री की बात करते हैं तो ये जो होता है वो शीतोष्ण या समशीतोष्ण कटिबंध होता है, क्योंकि इसमें सूर्य की किरणें ना तो अधिक सीधी और ना ही अधिक तिरछी पड़ती है, और इसीलिए ये जो हमारा कटिबंध है वो मानव जीवन के लिए सबसे उपयुक्त माना गया है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 मिलान करने का रहा है, एक साइड कुछ चक्रवात का नाम दिया हुआ है और एक साइड उसके प्रभावित क्षेत्र दिए हुए हैं। तो अगर हम बात करते हैं निशा की तो ये श्रीलंका से है, अगर हयान की बात करते हैं तो ये फिलीपींस से है, और नानी की बात करते हैं तो ये पाकिस्तान से है। तो इसका जो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो होगा सही आंसर। अगर हम बात अब कर लेते हैं चक्रवात की, तो चक्रवात में एक चीज याद रखिएगा जो एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि चक्रवात के केंद्र में और बाह्य में क्या होता है। तो याद रखिएगा कि चक्रवात के केंद्र की अगर बात करेगा तो केंद्र में निम्न वायु दाब होगा, और अगर बाहर की बाहरी बाहर की बात करेगा तो बाहर में उच्च वायु दाब होगा। ठीक है, और जब वायु जब बाहर से चक्कर काटते हुए केंद्र की ओर प्रवेश करती है तभी क्या होता है, ये जो उच्चतम वायु होती है ये बाहर से प्रवेश करके केंद्र में जो न्यूनतम ताप होता है उधर की ओर मूव करती है, तब क्या होता है कि चक्रवात उत्पन्न होता है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि डीआरडीओ की स्थापना कब हुई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी 1958 में डीआरडीओ की स्थापना की गई थी। डीआरडीओ की फुल फॉर्म की अगर हम बात करते हैं तो डीआरडीओ की जो फुल फॉर्म है वो है डिफेंस Research and development organisation, ठीक है। इसका मुख्यालय भी याद रखिएगा, इसका जो मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है। और अभी वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष हैं उनका नाम है जी सतीश रेड्डी, जी सतीश रेड्डी। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 24, लाल पंख का निर्माण किस चट्टान से होती है? तो देखिए जहां भी लाल रहेगा वहां ये सोच लीजिएगा कि आयरन की मौजूदगी होगी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, उन चट्टानों जिसमें लौह अयस्क होते हैं, ठीक है। और लौह अयस्क की मौजूदगी के कारण ही मृदा या चट्टान का रंग लाल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 25, वेनेजुला जलधारा कैसी जलधारा है? तो इसकी जो सही आंसर होगा इसका वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ठंडी जलधारा। वेनेजुला जलधारा जो है वो ठंडी जलधारा है और ये बहती कहाँ है? दक्षिणी अटलांटिक महासागर की ये ठंडी जलधारा है। क्लियर है। चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26, जिब्राल्टर जल संधि किसको किसको जोड़ता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा भूमध्य सागर को अटलांटिक महासागर से जोड़ता है, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए अगर हम फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी की बात करते हैं तो फारस की खाड़ी और ओमान की खाड़ी को जोड़ने वाली जलसंधि को हम लोग क्या बोलते हैं? होर्मुज जलसंधि कहते हैं। क्लियर है। अगर इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर की बात करते हैं तो इंग्लिश चैनल और उत्तरी सागर को जो जोड़ता है उसको बोलते हैं डोवर जलसंधि, डोवर जलसंधि। क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27 की। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि गुलाबी कॉलर कामगार किस प्रकार की आर्थिक क्रिया से जुड़े व्यक्ति को कहा जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, तृतीय क्रिया से जुड़े हुए व्यक्ति को गुलाबी कॉलर कहा जाता है। देखिए गुलाबी कॉलर में आते कौन है? गुलाबी कॉलर में जनरली जिसमें महिलाओं का प्रतिभागिता जो ज्यादा होगा उसी को गुलाबी कॉलर कहते हैं, जिसमें महिलाओं का रोल ज्यादा होता है, महिलाओं ज्यादातर पार्टिसिपेट करती हैं। जैसे कि आप कह सकते हैं नर्स, जैसे कि आप कह सकते हैं ब्यूटिशियन, ये सारे किसमें आ जाएंगे? तृतीय कॉलर यानी गुलाबी कॉलर कामगार इनको बोला जाता है। एक चीज और याद रखिएगा कि जो सरकारी क्षेत्र से जुड़े हुए लोग होते हैं उनके, उनको लाल कॉलर बोला जाता है। क्या बोला जाता है? लाल कॉलर कामगार बोला जाता है। और जो श्रमिक क्षेत्र से जुड़े हुए होते हैं उनको ब्लू कॉलर बोला जाता है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, चीन, चीनी निर्यात करने में किस देश का प्रथम स्थान है? तो चीनी का कटोरा किसको कहा जाता है? क्यूबा को। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी क्यूबा। अगर हम भारत की करते हैं बात तो भारत में सबसे अधिक गन्ना का उत्पादन जो होता है वो यूपी में होता है, मतलब उत्तर प्रदेश में होता है। एक चीज और याद रखिएगा चीनी से कि भारतीय चीनी तकनीकी अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? कानपुर में स्थित है। और केंद्रीय गन्ना अनुसंधान संस्थान की अगर बात करेगा तो वो हो जाएगा कोयम्बटूर, जो कि तमिलनाडु में स्थित है। ठीक है, तो ये दोनों चीनी से रिलेटेड था इसलिए मैं आप लोगों को बता दिया। चलिए अब अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 है कि इसमें सबसे लंबी हिमनद कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सियाचिन है। सियाचिन अभी बहुत रिसेंटली फेमस भी रहा है लड़ाई उड़ाई के मामले में। अगर हम बात करते हैं हिमनद की तो देखिए हिमनद सियाचिन जो सियाचिन जो हिमनद है वो विश्व का दूसरा सबसे बड़ा और लंबा हिमनद है। ठीक है, हिमनद होता क्या है? पृथ्वी की सतह पर विशाल आकार आकार की जो गतिशील बर्फ रहती है उसी को हम लोग क्या कहते हैं? हिमनद कहते हैं। ठीक है, और ये जो सियाचिन ग्लेशियर है मतलब हिमनद है, इसी को हम लोग इससे याद रखिएगा कि सियाचिन विश्व का सर्वाधिक ऊंचा स्थल वाला लड़ाई स्थल है, सियाचिन ग्लेशियर। ठीक है, चलिए, और ये किसके, भारत और पाकिस्तान के बीच विवादित है, ये तो आप लोगों को पता ही होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी, अर्ध तराई क्षेत्र को दलदल बनाने वाले नदी विसर्प की निम्न भूमि को क्या कहते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी बिल कहते हैं। क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, बंगाल के गवर्नर का नाम गवर्नर जनरल का, बंगाल के गवर्नर का नाम गवर्नर जनरल का नाम किस एक्ट के तहत किया गया? मतलब गवर्नर जनरल को गवर्नर को गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। तो ये अभी मैं डिस्कस किया ही था कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट के तहत बंगाल के गवर्नर का नाम गवर्नर जनरल कर दिया गया। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा इसका सही आंसर होगा। एक चीज और याद रखिएगा कि फिर अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम से, अठारह सौ तैंतीस के चार्टर अधिनियम से जो बंगाल का गवर्नर जनरल था उसको भारत का गवर्नर जनरल कहा जाने लगा। क्लियर है, चलिए एक चीज और याद रखिएगा सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट से कि सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट को कंपनी का पहला लिखित संविधान भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत के पहले मंत्रिमंडल में खाद्य एवं कृषि मंत्री कौन बने थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, हमारे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जो थे वो पहले मंत्रिमंडल एवं खाद्य मंत्री बने थे। अगर हम बात जगजीवन राव की करते हैं तो जगजीवन राव जो थे वो श्रम मंत्री बने थे। अगर हम बात सी एच भाभा की करते हैं तो ये कार्य खान एवं बंदरगाह मंत्री बने थे। और अगर हम बात डॉक्टर जॉन मथाई की करते हैं तो जॉन मथाई जो बने थे वो उद्योग एवं आपूर्ति मंत्री बने थे। क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न समाजवादी ब्लैंक लोकतंत्र गणराज्य बनाने के लिए रिक्त स्थान में क्या है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी पंथ निरपेक्ष। देखिए आपको ये पता होगा कि ये आ, हमारा जो संविधान का प्रियम्बल है यानी प्रस्तावना है उसका प्रारंभिक पाठ है ये। हम भारत के लोग भारत को एक संपूर्ण प्रभुत्व वाला लाइन जो है वो प्रियम्बल का लाइन है, मतलब प्रस्तावना की लाइन है। अब एक चीज याद आप लोगों को होगा कि प्रस्तावना का जो संशोधन है, प्रस्तावना में अभी तक ये एग्जाम क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है कि प्रस्तावना में सिर्फ और सिर्फ अभी तक एक बार संशोधन किया गया है। अब वो भी कब? जब बयालीसवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ छिहत्तर में, ठीक है। और इसमें आप लोगों को पता होगा कि तीन शब्द जोड़े गए थे, वो तीन शब्द था समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और राष्ट्र की अखंडता शब्द जोड़ा गया था। तो यहाँ जो इसका सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा पंथ निरपेक्ष। एक चीज और याद रखिएगा कि भारतीय संविधान का जो प्रस्तावना है, ठीक है, उसको क्या कहा जाता है कि भारतीय संविधान का उद्देशिका भी कहा जाता है। क्लियर है, चलिए अगला क्वेश्चन है, भारत में रूस के संविधान से क्या नहीं लिया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा, देखिए मौलिक कर्तव्य रूस से लिया गया है, न्याय संबंधी आदर्शों को भी रूस से लिया गया है, नियोजित अर्थव्यवस्था भी रूस से लिया गया है। तो व्यापार तथा वाणिज्य से संबंधित प्रावधान जो है ये इसका सही आंसर होगा। ये रसिया से न लेकर ये ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। क्लियर है, कहां से लिया गया है? ऑस्ट्रेलिया के संविधान से लिया गया है। मौलिक कर्तव्य की अगर बात करते हैं तो मौलिक कर्तव्य से याद रखिएगा कि ये मूल संविधान में नहीं था, इसको बाद में उन्नीस सौ छिहत्तर में जोड़ा गया था। क्लियर है, चलिए और एक चीज और यहाँ पे याद रखिएगा कि भारतीय संविधान का तो जो है स्रोत हम लोग पढ़ते हैं कि ये चीज यहाँ से लिया गया है, तो सबसे बड़ा स्रोत क्या है? तो सबसे बड़ा संशोधन स्रोत है उन्नीस सौ पैंतीस का अधिनियम। लगभग लगभग साठ परसेंट पार्ट जो है हमारे संविधान का यहीं से लिया गया है। क्लियर है, चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव। 35 है कि भारत के संविधान में नागरिकता से संबंधित अनुच्छेद क्या है? तो ये पांच से ग्यारह होगा इसका आंसर, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा हो जाएगा नागरिकता से संबंधित। और नागरिकता का उल्लेख किस में है? भाग दो में है। तो ये भी याद रखिएगा कि भाग दो में नागरिकता का अनु उल्लेख है अनुच्छेद पांच से लेकर ग्यारह तक। और फिर उसके बाद आ जाता है क्या? फिर उसके बाद आ जाएगा भाग तीन। और भाग तीन में बारह से लेकर पैंतीस तक मौलिक अधिकार का उल्लेख है। क्लियर है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 36। क्वेश्चन नंबर 36 कह रहा है कि भारतीय संविधान में राजगांव में कुटीर उद्योग को बढ़ावा देने से संबंधित प्रावधान से जुड़ा हुआ अनुच्छेद कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अनुच्छेद 43 है। अनुच्छेद 43 के क के द्वारा ही उद्योग के प्रबंधन में श्रमिकों की भागीदारी है। ठीक है, देखिए अगर हम बात करते हैं भाग चार की, देखिए अभी एक चीज तो क्लियर ही हो गया होगा आप लोगों को कि देखिए मैं रिकॉल कर देता हूं ये चीज कि भाग दो की अगर बात करते हैं तो भाग दो में पांच से ग्यारह अनुच्छेद और नागरिकता का वर्णन। भाग तीन की अगर हम बात करते हैं तो भाग तीन में बारह से पैंतीस अनुच्छेद, मौलिक अधिकार का वर्णन। और भाग चार की अगर हम बात करेंगे तो भाग चार में हो जाएगा छत्तीस से इक्यावन और राज्य के नीति निदेशक तत्व का वर्णन है इसमें। ठीक है, जो कि आयरलैंड के संविधान से लिया गया है। ठीक है, अगर और ऑप्शंस की बात कर लेते हैं तो अगर अनुच्छेद चौदह की बात करते हैं तो अनुच्छेद चौदह क्या कहता है? अनुच्छेद चौदह मौलिक अधिकार का एक अनुच्छेद है जो विधि के समक्ष समता का प्रावधान करता है। अनुच्छेद चालीस की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद चालीस क्या है? ग्राम पंचायत के गठन का प्रावधान है अनुच्छेद चालीस में। और अनुच्छेद छियालीस की अगर हम बात करते हैं तो अनुच्छेद छियालीस के तहत अनुसूचित जातियों, अनुसूचित जनजातियों और अन्य दुर्लभ वर्गों को शिक्षा और अर्थ संबंधित हितों की अभिवृद्धि का उल्लेख किया गया है। क्लियर है, चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 37 की। क्वेश्चन नंबर 37 कह रहा है कि इनमें से कौन भारत के राष्ट्रपति नहीं थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्यों होगा डी वो देखिए, अगर हम बात बीडी जत्ती की करते हैं तो जो बीडी जत्ती भी जो थे ये भी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए हैं। कब? ग्यारह फरवरी उन्नीस सौ सतहत्तर से लेके पच्चीस जुलाई उन्नीस सौ सतहत्तर तक ये कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए हैं। अगर हम फखरुद्दीन अली अहमद की बात करते हैं तो ये तो राष्ट्रपति ही रहे हैं उन्नीस से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर तक तो ये राष्ट्रपति ही रहे हैं। ठीक है, कब से कब? उन्नीस सौ चौहत्तर से लेकर उन्नीस सौ सतहत्तर तक। अगर हम बात एम हिदायतुल्ला की करते हैं तो एम हिदायतुल्ला जो है वो भी कार्यवाहक राष्ट्रपति के रूप में कार्य किए हैं 1969 में 20 जुलाई से लेकर 24 अगस्त के रूप में। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। किस अनुच्छेद के तहत राष्ट्रपति दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा अनुच्छेद 108। अनुच्छेद 108 के तहत ही राष्ट्रपति जो होता है वो क्या करता है? दोनों सदनों की संयुक्त बैठक बुलाता है। अगर हम बात करते हैं कि जो संयुक्त बैठक बुलाता तो राष्ट्रपति है, पर लेकिन उसकी अध्यक्षता कौन करेंगे? उसकी अध्यक्षता करेंगे लोकसभा अध्यक्ष। क्लियर है? एक चीज और याद रखिएगा कि धन विधेयक, संविधान संशोधन विधेयक, इस पर कभी संयुक्त बैठक नहीं बुलाया जा सकता है। अभी तक अगर भारत की हम बात करते हैं तो भारत के संसदीय इतिहास में तीन बार संयुक्त बैठक बुलाया जा चुका है। पहला एक बार उन्नीस सौ इकसठ में दहेज प्रतिबंध विधेयक पर, उसके बाद उन्नीस सौ अठहत्तर में बैंकिंग सेवा आयोग विधेयक पर, और दो हज़ार दो में फिर आतंकवाद निवारक अधियोग, जिसको हम लोग बोलते हैं पोटा, ठीक है, इस पे बुलाया जा चुका है। अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 39। क्वेश्चन नंबर 39 कह रहा है कि अनुच्छेद 361 संबंधित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए ही जो है उसका सही आंसर है कि राज्यपाल के विशेषाधिकार गिरफ्तारी या दंडिक कार्यवाही के मामले से अनुच्छेद 361 जो है वो संबंधित है। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है कि विधानसभा को इनमें से किससे संबंधित विषय पर कानून बनाने का अधिकार है। तो देखिए इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी संघ सूची पर। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं संघ सूची की, तो संघ सूची का मतलब क्या कि इस पे राज्य भी कानून बना सकता है और केंद्र भी कानून बना सकता है। नहीं, संघ सूची पर सिर्फ और सिर्फ केंद्र कानून बना सकता है, समवर्ती सूची पर संघ और केंद्र दोनों बना सकता है, संघ और राज्य दोनों बना सकता है। लेकिन याद रखिएगा कि अगर एक ही विषय पर दोनों सरकार के द्वारा कानून बना दिया जाए तो केंद्र का कानून जो होगा वो ज्यादा प्रभावी होगा। क्लियर है? और संघ सूची के विषयों पर कानून बनाने का अधिकार किसको है? केवल संसद को है। राज्य सूची के विषयों पर अधिकार कानून बनाने का अधिकार क्या है? राज्य को है, लेकिन विशेष परिस्थिति में संसद भी बना सकता है इस पर कानून, विशेष परिस्थिति में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 है, हरित सूचकांक में शामिल नहीं होता है। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी, वास्तविक प्रति आय जो होगा वो शामिल नहीं होता है। अगर हम बात करते हैं हरित सूचकांक की, तो ये विश्व बैंक के द्वारा देश की संपत्ति के आकलन के लिए एक सूचकांक विकसित किया गया था, उसी को हम बोलते हैं हरित सूचकांक बोलते हैं। ठीक है, हरित सूचकांक के तहत तीन मानकों को शामिल किया गया है। पहला यही है उत्पत्ति संपत्ति पर प्रति व्यक्ति आय, दूसरा है प्राकृतिक संपत्ति पर प्रति व्यक्ति आय, और तीसरा है मानव संसाधन पर प्रति व्यक्ति आय। अगर हम बात हरित सूचकांक की करते हैं तो इसका विकास विश्व बैंक के द्वारा 1955 में किया गया था। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, योजना आयोग का गठन कब किया गया था? तो योजना आयोग का गठन किया गया था 15 मार्च 1950 को, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। एक चीज और याद रखिएगा योजना आयोग से कि योजना आयोग का जो गठन था वो किसके सिफारिश पर हुआ था? तो केसी नियोगी के केसी नियोगी की अध्यक्षता वाली जो कमेटी थी, मतलब केसी नियोगी कमेटी के सिफारिश पे योजना आयोग का गठन हुआ था। फिर बाद में जब मोदी गवर्नमेंट आई, बीजेपी के गवर्नमेंट आई, तो 2014 में योजना आयोग को समाप्त कर दिया गया और 1 जनवरी 2015 को नीति आयोग बनाया गया, जिसका फुल फॉर्म है national institute for transforming India. और उसके अध्यक्ष कौन होते हैं? खुद प्रधान, तत्कालीन प्रधानमंत्री जो होगा वो क्या है, नीति आयोग का अध्यक्ष होगा। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43, इनमें से किस पंचवर्षीय योजना को गाडगिल योजना के नाम से जाना जाता है? बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है। इसका आंसर होगा तीसरी पंचवर्षीय योजना, जो कब से कब थी? 1961 से लेकर 1966 तक। क्लियर है। अगर हम बात प्रथम पंचवर्षीय योजना की करते हैं तो ये था उन्नीस सौ इक्यावन से लेकर उन्नीस सौ छप्पन तक, और ये कौन से मॉडल पे आधारित था? हेरोल्ड डोमर मॉडल पे आधारित था। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन कोलाइड नहीं है? तो आइस, इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा आइसक्रीम। आइसक्रीम जो है वो कोलाइड नहीं है। देखिए कोलाइड होता क्या है? कोलाइड में जो प्रक्षेपित कण है उनके आकार अगर ten to the power five centimetre से लेके ten to the power minus seven centimetre के बीच होगा तो वो कोलाइडियल कहलाएगा। ठीक है, जो कोलाइड के जो कण होंगे वो हम लोग साधारण सिंपल माइक्रोस्कोप से देख भी नहीं सकते हैं, लेकिन जो कोलाइडियल सॉल्यूशन होगा वो क्या होता है, फिल्टर पेपर से गुजर सकता है। जैसे कि कोलाइड के उदाहरण दूध है, खून है, शहद है, गोंद है, रक्त है, ये सारा चीज कोलाइडियल सॉल्यूशन का एग्जाम्पल है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45 कि 20 सूत्री कार्यक्रम की घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो इसका जो सही आंसर है वो है इंदिरा गांधी। इंदिरा गांधी के द्वारा किया गया था। देखिए, और कब किया गया था? 1975 में किया गया था। और इसका कार्य क्या था 20 सूत्री कार्यक्रम का? इसका कार्यक्रम का उद्देश्य था गरीबी उन्मूलन और जीवन का जो लिविंग स्टैंडर्ड होता है उसको इंक्रीज करना, मतलब जीवन स्तर में सुधार लाना इसका एक उद्देश्य था 20 सूत्री कार्यक्रम का। एक चीज याद रखिएगा, फिर 20 सूत्री कार्यक्रम का पुनः संरचना भी किया गया था, एक बार उन्नीस सौ बिरासी में, फिर उन्नीस सौ छियासी में और फिर 2006 में, तीन बार इसके लागू किया गया, 1975 में, उन्नीस सौ इक्यासी, छियासी और 2006 में फिर इसका पुनः संरचना भी किया गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि उषा योजना किस मंत्रालय के द्वारा चलाई जाने वाली एक केंद्रीय योजना है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, आवास एवं शहरी गरीबी उपशमन मंत्रालय के द्वारा ये चलाया गया है। और ये कब? 2010 से चलाया जा रहा है, ये 2010 में ये लाया गया है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है बंधन बैंक का मुख्यालय कहाँ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कलकत्ता। बंधन बैंक का जो मुख्यालय है वो कोलकाता में है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई है बंधन बैंक का 23 अगस्त 2014 को। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन वित्तीय संस्था नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा W H O. W H O जो है वो वित्तीय संस्था नहीं है। क्यों? क्योंकि आप लोगों को भी पता होगा कि डब्ल्यू एच ओ जो है वो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन है, जिसका गठन 7 अप्रैल 1948 को किया गया है। ठीक है, अगर हम बात आई डी बी आई की करते हैं तो आई डी बी आई का जो मुख्यालय है वो मुंबई में है और उन्नीस सौ चौंसठ में इसका गठन हुआ है। अगर हम बात सिडबी की करते हैं तो इसका मुख्यालय लखनऊ में है और इसका गठन 1990 में किया गया है। और अगर हम एन एच बी की बात करते हैं, मतलब राष्ट्रीय आवास बैंक की बात करते हैं, तो इसका मुख्यालय नई दिल्ली में है और इसका गठन 1988 में किया गया है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है, नैस्डैक किस देश का मुख्य शेयर मुल्क सूचकांक है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा संयुक्त राज्य अमेरिका का है ये नैस्डैक। नैस्डैक है क्या? अगर देखिए इसको हम लिखते हैं नैस्डैक, तो इसका मतलब है national association securities dealers automated quotations, ये इसका फुल फॉर्म है नैस्डैक का। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 है, सदाबहार क्रांति नहीं संबंधित है, मतलब किससे नहीं संबंधित है? तो कीट प्रबंधन से संबंधित नहीं है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर है। देखिए सदाबहार क्रांति की अगर हम बात करते हैं तो सदाबहार क्रांति को लाया ही क्यों गया था? अच्छा पहले वो छोड़िए, सदाबहार क्रांति से एक चीज याद रखिए कि इसको द्वितीय हरित क्रांति बोला जाता है, द्वितीय हरित क्रांति बोला जाता है। इसको लाया ही इसलिए गया था कि प्रथम हरित क्रांति जो था उसमें जो कमियां रह गई थी उसका सुधार करने के लिए सदाबहार क्रांति को लाया गया था, इसीलिए इसको द्वितीय हरित क्रांति भी कहा जाता है। ठीक है, और इसका उद्देश्य क्या था कि देश की जो मिट्टी है उसको उन्नत बनाना, किसानों को लोन दिलाना, रेन वाटर हार्वेस्टिंग का काम करना तथा कृषि शोधन को बढ़ावा देना ही काम था इसका सदाबहार क्रांति का। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कीट प्रबंधन। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 51। किसी पिंड का प्रक्षेप का उड्डयन काल कितना होगा यदि 36 से 30 डिग्री कोण बनाते हुए 5 मीटर प्रति सेकंड की वेग से गति प्रदान की जाए। अब देखिए उड्डयन काल की अगर हम बात करते हैं तो उस टी का जो फार्मूला आपने पढ़ा होगा वो होता है two U sine theta upon में जी। ठीक है, यहाँ u का मान दिया हुआ u है यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी, इनिशियल वेलोसिटी का मान दिया हुआ है 5 मीटर पर सेकंड, साइन थीटा का मान दिया हुआ है साइन 30 डिग्री और g का मान आप लोग जानते ही हैं कि 10 है। ठीक है, तो अगर 2 इंटू में u की जगह पे हम लोग रखेंगे 5 और साइन 30 के जगह पे 30 होता है 30 डिग्री, तो साइन 30 होगा वन बाई टू और अपॉन में 10 रखेंगे तो ये सॉल्व करने के बाद आ जाएगा वन बाई टू, तो इसको हम लोग 0.5 सेकंड हमारा सॉल्व करने के बाद आंसर आएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 52 की। एक समान वृत्तीय गति में 5 मीटर त्रिज्या वाले पथ पर यदि किसी वस्तु का कोणीय वेग 5 रेडियन पर सेकंड है तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा 25 मीटर पर सेकंड। ठीक है, क्यों? क्योंकि होता है v बराबर डब्ल्यू आर, तो 5 इंटू फाइव कितना हो जाएगा 25 मीटर पर सेकंड। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 53। क्वेश्चन नंबर 53 कह रहा है कि नाभिकीय अभिक्रिया में जब दो हल्के नाभिक संयुक्त होकर एक भारी नाभिक बनाते हैं तो इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो इस प्रक्रिया को बोलते हैं नाभिकीय संलयन।
देखिए, सूर्य और तारों के द्वारा जो हमें ऊर्जा प्राप्त होती है वो किसका एग्जाम्पल है? यही नाभिकीय संलयन का एग्जाम्पल है। हाइड्रोजन बम की बात करते हैं तो वो भी नाभिकीय संलयन सिद्धांत पर ही कार्य करते हैं। दो चीज होता है, एक होता है नाभिकीय संलयन, एक होता है नाभिकीय विखंडन। तो विखंडन में क्या होता है? विखंडन में होता है कि एक भारी नाभिक जो होगा वो अलग अलग नाभिकों में टूट जाता है, उसको बोलेंगे विखंडन। और जब सब मिलके एक बड़ा नाभिक बनाएगा उसको बोलेंगे नाभिकीय संलयन। जैसे कि परमाणु बम हो गया, परमाणु रिएक्टर हो गया, ये सब नाभिकीय विखंडन पर कार्य करता है। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि ठोस बेलन एल आर त्रिज्या को अपने ज्यामितीय अक्ष के प्रति जड़त्व आघूर्ण कितना होगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी हाफ एम आर स्क्वायर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिलान करने के लिए दिया हुआ है आपको, एक साइड कुछ भौतिक राशियां दिए हुए हैं और एक साइड उसका सूत्र दिया हुआ है। तो देखिए द्रव्य दाब जो होगा वो एफ जी एच से मिलेगा, द्रव का जो वेग होगा वो under root two G H से मिलेगा, और आवर्तकाल जो होगा वो two pi under root one upon G होगा, जिसको हम लोग फ्रीक्वेंसी बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि सरल आवर्त गति करते हुए कोई कण द्वारा अपने माध्य स्थिति को एक ओर के अधिकतम विस्थापन उस कण का क्या कहलाता है? तो उस कण का ये क्या कहलाएगा? आयाम कहलाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। अगर हम आवृत्ति की बात करते हैं तो एक सेकंड में कण द्वारा कंपन या तरंग दैर्ध्य की संख्या ही क्या कहलाती है? आवृत्ति कहलाती है, फ्रीक्वेंसी कहलाता है। अगर हम बी कला की बात करते हैं, यानी या कला को इंग्लिश में बोलेंगे फेज, तो तरंग के चक्र पर समय बिंदु पर कण की स्थिति को क्या बोला जाता है? फेज। अगर हम तरंग दैर्ध्य की बात करते हैं, मतलब वेवलेंथ की बात करते हैं, तो दो समीपतम समान कला में कंपन कणों के मध्य की दूरी को ही हम लोग क्या बोलते हैं? तरंग दैर्ध्य बोलते हैं। क्लियर है? चलिए अब है अगला क्वेश्चन 57, किसके द्वारा कमरे से गर्म गंदी हवा को बाहर निकाला जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा संवातन के द्वारा, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। फिर है नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी आदर्श कृषिका के प्रति एकांक क्षेत्रफल से प्रति सेकंड उत्सर्जित विकिरण की मात्रा उसके परम ताप विकिरण की मात्रा उसमें परम ताप के कितने घात के समानुपाती होता है? तो 4 घात के समानुपाती होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59, संगीत सिद्धांत में द्विटोनी स्केल पर आधारित वाद्य यंत्र नहीं है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा गिटार। क्यों? क्योंकि गिटार जो है वो मूलतः वाद्य यंत्र सितार से विकसित हुआ है। अगला क्वेश्चन है, इनमें से कौन पराबैंगनी किरणों का स्रोत नहीं है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी दोलित वैद्युत प्रतिपथ जो है वो पराबैंगनी किरणों का स्रोत नहीं है। सूर्य है ही, वैद्युत आर्क है ही, और राजनीतिक गैसों का विसर्जन भी क्या है, पराबैंगनी किरणें ये इसमें से भी निकलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को सम्मिलित रूप से क्या कहा जाता है? तो इसका तो सबको आंसर पता होगा कि इसका जो आंसर होगा वो हो जाएगा सी, यानी न्यूक्लियॉन। ठीक है, न्यूक्लियॉन की खोज किसने की थी? रदरफोर्ड ने, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है, कूट करो और इलेक्ट्रॉनों की संख्या दी हुई है, तो सोडियम है, सोडियम का होगा 11, ठीक है। उसके बाद है एयर, एयर का होगा कितना? 18, आर्गन। उसके बाद है के, उसके बाद, उसके बाद है क्या, के, तो के का कितना हो जाएगा उन्नीस। के यानी के की अगर हम बात करते हैं तो क्या क्या है, पोटेशियम, पोटेशियम का कितना होता है उन्नीस, ठीक है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर तिरसठ। क्वेश्चन नंबर तिरसठ है, मैग्नीशियम में कोर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी होती है। तो देखिए पहले तो आप समझ लीजिए कोर इलेक्ट्रॉन होता क्या है। तो दो चीज़ आप लोग पढ़े होंगे, एक होता है कोर इलेक्ट्रॉन और एक होता है वैलेंस इलेक्ट्रॉन। तो देखिए वैलेंस इलेक्ट्रॉन को माइनस कर दीजिएगा टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन में, तो निकल जाएगा कोर इलेक्ट्रॉन। आपने जब पढ़ा होगा तो ये पढ़ा होगा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास की टू एट टू होता है, ठीक है, मतलब ऐसा होता है ना कि टू एट एट ये इलेक्ट्रॉनिक विन्यास होता है। तो अगर हम मैग्नीशियम की बात करेंगे तो कितना होगा, टू एट टू ही तो होगा, ठीक है। पहले में दो इलेक्ट्रॉन, फिर दूसरे में आठ इलेक्ट्रॉन और फिर लास्ट में दो इलेक्ट्रॉन। तो ये जो लास्ट वाला दो इलेक्ट्रॉन है ये क्या हो जाएगा, वैलेंस इलेक्ट्रॉन हो जाएगा। तो इन दोनों को माइनस कर दीजिए, तो माइनस कर दीजिएगा तो कितना बचेगा, दस बचेगा। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। मतलब सिंपल सा याद रखिए कि कोर इलेक्ट्रॉन होता क्या है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन को आप माइनस कर दीजिएगा टोटल नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन में से, तो वो जो होगा वो कोर इलेक्ट्रॉन कहलाएगा। क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64। 64 कह रहा है कि किसी इलेक्ट्रॉन के लिए कक्षक में कितने प्रकार का चक्रण संभव है। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी टू, दो प्रकार का, एक क्या होगा एंटी क्लॉक और एक हो जाएगा क्लॉकवाइज, ठीक है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65, BeCl2 में आबंधन कोण का मान कितना होता है, तो 180 डिग्री होता है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number C. BeCl2 होता क्या है, बेरियम क्लोराइड। फिर है क्वेश्चन नंबर 63, किण्वन की खोज किसने की थी, तो किण्वन की खोज किए थे लुइस पाश्चर ने। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। आखिर अब बात करते हैं कि किण्वन, किण्वन है क्या। तो किण्वन की बात करते हैं तो किण्वन क्या है, एक जैव रासायनिक प्रक्रिया है जिसमें जटिल कार्बनिक यौगिक सूक्ष्म जीवों की सहायता से सरल कार्बनिक यौगिक में विघटित हो जाता है। क्लियर है। किण्वन से एक और चीज याद रखिएगा कि किण्वन की प्रक्रिया में ऑक्सीजन का होना जरूरी नहीं है, मतलब ऑक्सीजन की अनुपस्थिति होती है। जैसे कि आप लोग बोलते हैं इथाइल अल्कोहल जो शराब होता है उसको किससे, किण्वन के प्रोसेस से ही बनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67। क्वेश्चन नंबर 67 कह रहा है कि नेटल में कौन सा अम्ल का शराब होता है, तो इसका जो सही आंसर है वो है मैथोनिक अम्ल, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेटल है क्या, एक बिच्छू बूटी, एक जंगली पौधा है जिसके पत्ती जो होते हैं वो डंकीनुमा संरचना होती है। अगर हम लोग ऑक्जेलिक अम्ल की बात करते हैं तो ऑक्जेलिक अम्ल से याद रखिएगा कि टमाटर में ऑक्जेलिक अम्ल पाया जाता है। ठीक है, और अगर मैलिक अम्ल की बात करते हैं, ठीक है, तो ये किसमें पाया जाता है, सेब में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इनमें से किसे ऑयल ऑफ विट्रॉल के नाम से जाना जाता है, तो H two S O four को ऑयल ऑफ विट्रॉल के नाम से जाना जाता है, जिसको हम लोग कह सकते हैं सल्फ्यूरिक एसिड, जो क्या होता है, रसायनों का राजा होता है। ठीक है, अगर हम बात कर लेते हैं एन ए ओ एच की, तो एन ए ओ एच क्या होता है, सोडियम हाइड्रोक्साइड है, इसको कास्टिक सोडा भी बोला जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है question number sixty nine. Question number sixty nine कह रहा है कि इनमें से किसका पीएच मान सबसे ज़्यादा होता है? तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, साबुन वाले पानी का पीएच मान सबसे ज़्यादा होता है। क्यों? क्योंकि साबुन वाले पीएच मान का जो पीएच वैल्यू होता है वो आठ से ग्यारह के बीच होता है। मानव मूत्र का अगर हम बात करते हैं तो मानव मूत्र का पीएच मान सिक्स पॉइंट फोर होता है। बेकिंग सोडा की बात करते हैं तो बेकिंग सोडा का पीएच मान नाइन होता है और शुद्ध जल का पीएच मान सेवन होता है, जो कि मतलब निलिजिबल, मतलब वो ना रिएक्ट एसिडिक नॉर बेसिक होता है। ठीक है, चौदह होता है ना, जैसे देखिए जीरो से लेकर चौदह होगा, जीरो से सात तक होगा एसिडिक नेचर, सात होगा न्यूट्रल और सात से चौदह होगा बेसिक नेचर, मतलब क्षारीय। अगला क्वेश्चन है question number seventy. Question number seventy कह रहा है कि उत्प्रेरण की घटना की खोज किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बर्जिलियस, यानी ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हिस्टोरिया नेचुरल्स के लेखक कौन थे? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, Pliny the Elder. ये क्या थे? यूनानी लेखक थे और इन्होंने हिस्टोरिया नेचुरल्स लिखा था। हिस्टोरिया नेचुरल्स का मतलब होता है नेचुरल हिस्ट्री, और इस पुस्तक में पिलानी ने भारतीय पशुओं, पेड़ पौधे और खनिज पदार्थों का उल्लेख किया था। क्लियर है? अगर हम बात यहाँ पे अरस्तु की कर लेते हैं तो अरस्तु से याद रखिएगा कि इन्होंने हिस्टोरिया जूलॉजी का नामक पुस्तक की रचना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मानव का वैज्ञानिक नाम क्या है? तो ये तो सबको पता है होमोसेपियंस, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर है। देखिए सभी जंतुओं के जो नाम होते हैं वो लैटिन भाषा में दो शब्दों से बने होते हैं, जिसमें पहला जो शब्द होता है वो वंश का नाम दर्शाता है और दूसरा जो शब्द होता है वो जाति का नाम दर्शाता है। और ये जो द्विनाम पद्धति है इसके जनक कौन है? कैरोलस लीनियस है। ठीक है, पैंथेरा पार्डस की अगर बात करते हैं तो ये तेंदुआ का वैज्ञानिक नाम है। राना ट्रिगाना की बात करते हैं तो ये मेढक का वैज्ञानिक नाम है। और बॉस इंडिकस की इंडिका की बात करते हैं तो ये गाय का वैज्ञानिक नाम है। क्लियर है? चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 73, बैक्टीरियोलॉजी का पिता किसको कहा जाता है? तो बैक्टीरियोलॉजी का पिता कहा जाता है ल्यूवेनहॉक को, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। बैक्टीरियोलॉजी होता क्या है? बैक्टीरियोलॉजी के अंतर्गत हम लोग जीवाणुओं का अध्ययन करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number 74। Question number 74 है ग्लूकोम क्या है? तो ग्लूकोम क्या है? एक कवक है, तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कवक से एक और चीज याद रखिएगा कि कवक के कारण ही एथलीट फूड, दाद, खाज, खुजली, ये सब जो रोग होता है वो कवक के कारण ही होता है। और कवक के अध्ययन को हम लोग क्या बोलते हैं? माइकोलॉजी कहते हैं। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number 75। Question number 75 कह रहा है कि वैसा जंतु शरीर जिसको किसी भी प्रकार से काटने पर वह समान भागों में नहीं बढ़ता है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अमीबा। अमीबा क्या है? अमीबा एक प्रोटोजोआ संघ के अंतर्गत एक जीव है जिसका शरीर किसी भी प्रकार से काटने से समान भागों में नहीं बटेगा। अब अगला क्वेश्चन की अगर हम बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन है हमारा question number 77। Question number 77 कह रहा है कि कवक कोशिका भित्ति किसकी बनी हुई होती है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ग्लूकोसामीन की बनी हुई होती है। ठीक है, अगर हम बात कवक की करते हैं तो कवक में जो संचित भोजन होता है वो ग्लाइकोजन के रूप में होता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78। क्वेश्चन नंबर 78 कह रहा है कि कोशिका के अंदर रसधानियां एक खास प्रकार की झिल्ली द्वारा घिरी रहती है, जिसे क्या कहते हैं? तो इसका कहते हैं टोनोप्लास्ट कहते हैं। क्लियर है। चलिए अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 79। क्वेश्चन नंबर 79 है कोबाल्ट नहीं पाया जाता है, तो मेवा में कोबाल्ट नहीं पाया जाता, ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। कोबाल्ट का मतलब आपको एक चीज आ ही गया होगा, बी ट्वेल्व, बी ट्वेल्व का एक महत्वपूर्ण घटक है कोबाल्ट, बी ट्वेल्व को ही कहते हैं, ठीक है। मांस, दूध, पनीर इत्यादि में कोबाल्ट की पूर्ति होती है, ठीक है। और कोबाल्ट की कमी से क्या होता है? रक्त क्षीणता रोग होता है, ठीक है, रक्त क्षीणता रोग होता है। अब बात करते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 80। निम्टोफोर जड़ का उदाहरण है, तो क्या होगा? राइजोफेरा जो है वो निम्टोफोर जड़ का उदाहरण है, ठीक है। तो ये था आज का हमारा क्वेश्चन। 80 क्वेश्चन मैं आप लोगों के साथ डिस्कस किया हूं। आशा करता हूं आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आप लोगों को ये वीडियो कैसा लग रहा है, ये सीरीज आप लोगों को कैसा लग रहा है। साथ ही साथ आप पहले टेलीग्राम या व्हाट्सएप ग्रुप से इस ग्रुप, इसका pdf डाउनलोड कर लीजिएगा, उसके बाद इसको अटैम्प्ट कीजिएगा, फिर वीडियो देखिएगा कि आप लोगों का कितना सही हुआ कितना गलत हुआ। फिर आप मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों का कितना मार्क्स आ रहा है, क्योंकि अब आप लोगों का एग्जाम डेट नज़दीक आ चुका है, तो अब आप पूरी तरह से जी जान से आप इस एग्जाम की तैयारी कीजिए अगर आपको एसआई बनना है तो, ठीक है। और साथ ही साथ अगर आपने अभी तक चैनल पर नए जुड़े हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आया है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा, अगर नहीं पसंद आया है कोई बात नहीं, लाइक करने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप लोगों को लगता है कि इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला है तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। Thanks for watching. आगे के जो क्वेश्चन हैं वो हमने इस pdf में दे रखे हैं, मतलब 80 से लेके 100 तक के भी क्वेश्चंस, वो मैथ्स रीजनिंग के आप सॉल्व क्वेश्चन सॉल्व कीजिएगा। अगर आपको कोई दिक्कत होता है तो आप व्हाट्सएप ग्रुप या टेलीग्राम ग्रुप में मैसेज कर सकते हैं, आपको उसको सॉल्यूशन प्रोवाइड करा दिया जाएगा। Thanks for watching.